12 घंटे बाद बुध देव होंगे उदय। इन तीन राशि वालों की पलट सकती है किस्मत। वैदिक ज्योतिष अनुसार ग्रह एक निश्चित समय अंतराल पर उदय और अस्त होते हैं, जिसका प्रभाव मानव जीवन और पृथ्वी पर देखने को मिलता है। आपको बता दें कि बुध ग्रह 11 जुलाई को उदय होने जा रहे हैं, जिससे कुछ राशियों पर विशेष प्रभाव पड़ेगा। मतलब इन राशियों को कोई शुभ सूचना मिल सकती है। साथ ही इन लोगों को आकस्मिक धन लाभ और करियर में तरक्की मिल सकती है। आइए जानते हैं ये लकी राशियां कौन सी हैं। मिथुन राशि, आप लोगों के लिए बुध ग्रह का उदित होना शुभ साबित हो सकता है, क्योंकि बुध ग्रह आपकी राशि से दूसरे भाव में उदय होने जा रहे हैं। वहीं बुध ग्रह आपकी राशि से लग्न और चतुर्थ भाव के स्वामी हैं, इसलिए इस समय आपको सभी भौतिक सुखों की प्राप्ति हो सकती है। साथ ही आपके आत्मविश्वास में वृद्धि देखने को मिलेगी। वहीं आप इस समय आप कोई वाहन और प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं। साथ ही व्यापारियों के लिए भी यह गोचर लाभदायक सिद्ध होगा। आपको व्यापार में उन्नति की योग बनेगी। वहीं जीवन साथी से जुड़ा कोई शुभ समाचार मिल सकता है। वहीं अविवाहित लोगों को विवाह का प्रस्ताव आ सकता है। बुध ग्रह का उदय होना तुला राशि के जातकों को लाभप्रद सिद्ध हो सकता है, क्योंकि बुध ग्रह आपकी राशि से दशम भाव में उदित होने जा रहे हैं, इसलिए इस समय आपकी आजीविका के क्षेत्र में वृद्धि होगी। वहीं इस समय आपका भाग्योदय हो सकता है। वहीं कारोबारियों के लिए भी यह गोचर लाभप्रद सिद्ध होगा। आपको व्यापार में उन्नति के योग बनेंगे, कारोबार का विस्तार हो सकता है। वहीं नौकरी पेशा लोगों की कार्यस्थल पर तारीफ हो सकती है, उनको जूनियर और सीनियर का साथ मिलेगा। वहीं इस दौरान आपकी आर्थिक स्थिति पहले से ज्यादा मजबूत बनेगी। साथ ही आपके लिए धनराशि प्राप्ति के नए अवसर खुलेंगे। मीन राशि, आप लोगों के लिए बुध ग्रह का उदित होना शुभ फलदायी साबित हो सकता है, क्योंकि बुध ग्रह आपकी गोचर कुंडली के पंचम भाव में उदय होने जा रहे हैं, इसलिए इस समय आपको संतान पक्ष से कोई शुभ समाचार मिल सकता है। लव लाइफ के मामले में भी यह समय काफी अनुकूल रहने वाला है। वहीं जो लोग अध्यात्म, ज्योतिष, विचारक या कर्मकांड से जुड़े हुए हैं, उनको यह समय शानदार साबित हो सकता है। साथ ही आपके लिए धन प्राप्ति के नए अवसर खुलेंगे। आकस्मिक धन की भी प्राप्ति हो सकती है। धर्म कथाएं के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो जरूर करें। धन्यवाद।